स्वागत है दोस्तों आप सभी का आप YouTube channel exam-para पर। मैं फार्मासिस्ट रॉबिन सिंह एक बार फिर से आपके लिए लेकर के आया हूँ फार्मासिस्ट का पेपर, और ये पेपर आपका एमसीक्यूज़ फॉर्म में है। और पेपर जो कंडक्ट हुआ है ये बीसीसीएल का है, कोल्ड फील्ड लिमिटेड करके, जो आपकी कोल फील्ड की कंपनियाँ होती हैं कोयले के खदान वाली। 2015 में पेपर कंडक्ट करवाया है बीसीसीएल ने, और आज हम लोग इस पेपर को सॉल्व करेंगे और लमसम 20-20 क्वेश्चन अब लिए जाएंगे। ठीक है, तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो स्टार्ट होगा जा करके। देखिए दोस्तों क्या है कि अब हम लोग एमसीक्यूज़ फॉर्म में क्वेश्चन करेंगे, और चैनल को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और है क्या कि अब हम लोग तैयारी अपनी कंटिन्यू रखेंगे। जैसे ही कोई फार्मासिस्ट की वैकेंसी आती है, चूँकि उत्तर प्रदेश के अंदर आने वाली है यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से फार्मासिस्ट की वैकेंसी, जो कि एक बड़े अमाउंट में आने वाली है, लमसम चार से पाँच हज़ार छः हज़ार के बीच में। और ये जो वैकेंसी है अभी इसके बारे में कुछ क्लियर नहीं है, कुछ कहा नहीं जा सकता है कि इसके पहले आपने बहुत सारी जानकारी इधर उधर से सुनी होगी कि यूपी एक पीटी एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, लेकिन आपको जब कुछ ऑफिशियल आ जाएगा नोटिफिकेशन, तब हम अपने चैनल से इसको आपको सूचित करेंगे, ज़रूर सूचित करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए अपनी तैयारी जो है ज़बरदस्त रखिए। पीटी एग्ज़ाम आए उसकी भी तैयारी करी जाएगी, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और शुरू करेंगे हम अपना आज का पहला question, which bone is the largest bone in human body. आपके सामने आपके चार ऑप्शन जो हैं वो आपके सामने है, आपको आंसर क्लिक करना है। फीमर है, ह्यूमरस है, टीबिया है या रेडियस है। ठीक है, जल्दी से बताइए आप लोग अपना आंसर, और फिर उसके बाद हम बताएंगे femur. Femur is the largest bone और सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बोन होती है ह्यूमन बॉडी के अंदर। ह्यूमरस कहाँ पाई जाती है? ये आपकी पाई जाती है हाथ में बोन्स। ठीक है, जो जहाँ पे आप बॉडी बनाते हैं, मसल्स जो होती है आपकी बॉडी बनाने वाली जगह को, इसमें होती है आपकी ह्यूमरस। और टीबिया, फिबुला ये आप लोग जानते हैं। रेडियस कहाँ पाई जाएगी? अल्ना रेडियस, ये भी हाथ पे पाई जाएगी। ठीक है, तो पढ़ेंगे हम लोग, टीबिया आपकी पैर में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर दो की तरफ, a cyclist turning around a curved road leans inwards by doing so which force he has he is providing himself which enables to take a turn. देखिए आपसे कुछ नहीं, आपसे सिंपल पूछा जा रहा है। आपने जब ट्वेल्थ में फिजिक्स पढ़ी होगी तो आपने देखा होगा कि एक जो साइकिल चालक होता है जब वो मोड़ पे जाता है तो वो जो है एक तरफ झुक जाता है। ठीक है, जिस तरफ मोड़ होता है उसी तरफ झुक करके साइकिल चलाता है, क्यों, किस वजह से? ठीक है, तो आपने बहुत बार पढ़ा होगा। और इसके लिए देखिए जो ऑप्शन है वो आपके सामने है, centrifugal force, centripetal force, anglo angular velocity, sorry angular velocity और नन ऑफ this. ठीक है, तो एंगुलर वेलोसिटी होता नहीं, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता नहीं, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है आपका। क्या होता है? सेंट्रीपिटल फोर्स। ठीक है, यानी अभिकेंद्रीय बल, एक होता है अपकेंद्रीय बल, एक होता है अभिकेंद्रीय बल। ठीक है, तो यानी सेंट्रीपिटल फोर्स हो गया।
फिर बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। The liquid drops और gas bubbles are always spherical due to. देखिए जो लिक्विड का ड्रॉप्स होता है, जब आप ऊपर से लिक्विड का ड्रॉप्स ऊपर से आप पानी डाल रहे हैं तो वो गोल हो जाता है, ठीक है, नीचे आते आते एक गोल शेप का हो जाता है आपका, गोलाकार हो जाता है, वृत्ताकार, ठीक है। या आप गैस का बबल्स देख लीजिए, तो ये सब वृत्ताकार क्यों होते हैं तो आपको बताना है। देखिए आपके सामने चार ऑप्शन है, सरफेस टेंशन की वजह से होता है, वॉल्यूम टेंशन की वजह से होता है, मैग्नेटिक फोर्स की वजह से होता है, या ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से होता है। तो आप बता देंगे सरफेस टेंशन की वजह से जो है ऑलवेज स्पेरिकल यानी गोल, जो इसका जो शेप हो जाता है गोल, है ना, गोलाकार जो ये हो जाता है वो स्पेरिकल शेप इसको कहते हैं। और ये क्यों हो जाता है, सरफेस टेंशन की वजह से, ठीक है। और स्पेरिकल शेप जो बैक्टीरिया होता है उसको क्या कहते हैं आप बताइए, स्पेरिकल शेप बैक्टीरिया को क्या कहते हैं, कोकाई। क्या कहते हैं, कोकाई जो होता है वो स्पेरिकल शेप बैक्टीरिया होता है, ठीक है। फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। The branch of biology that deals with the study of fungi is called. देखिए बताइए आप, बहुत ही सुंदर बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि branch of biology that deals with the study of fungi is called. Fungi का अध्ययन किस में करते हैं, फाइकोलॉजी में, एल्गोलॉजी में, माइक्रोबायोलॉजी में या माइकोलॉजी में? तो study of fungus is we are done in mycology, ठीक है ना, माइकोलॉजी में हम लोग फंगस का अध्ययन करते हैं। The Higgs boson particle which was discovered by the scientist is also known as. देखिए साइंटिस्ट ने एक हिग्स बोसान पार्टिकल की खोज करी थी जिसको हम किस दूसरे नाम से जानते हैं, क्वांटम पार्टिकल कहते हैं, गॉड पार्टिकल कहते हैं, हिग्स हाई मास पार्टिकल कहेंगे या एटॉमिक पार्टिकल कहेंगे। तो इसको हम लोग कहते हैं गॉड पार्टिकल, यानी गॉड पार्टिकल कहेंगे, ठीक है। हिग्स बोसान पार्टिकल को किस नाम से जानते हैं, दूसरे नाम से गॉड पार्टिकल के नाम से। Drug use in the treatment of gout, very nice question. Gout के जब दिक्कत हो जाती है किसी को, deposition of sodium urate crystal between the joints, जब जॉइंट्स के बीच में, ये जैसे जॉइंट्स हैं आपके, इसके बीच में सोडियम यूरेट क्रिस्टल जब ये जो कलेक्ट हो जाते हैं बॉडी में, तो इसको कहते हैं हम लोग गाउटी कंडीशन। इसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, रेडनेस आ जाता है और जो है टफी लाइक स्ट्रक्चर हो जाता है, ठीक है। तो इसमें कौन सी दवा का इस्तेमाल करते हैं आप बताएंगे, कॉल्चिकम, कॉम, टर्मेरिक, इफेड्रा या एकासिया। तो सही आंसर इसका है कॉल्चिकम, कॉम, ठीक है। कॉल्चिसिन आपने नाम सुना, ये बस वही उसी की बात हो रही। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलेंगे। General test to identify carbohydrates. देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट्स को आइडेंटिफाई करने के लिए जनरल टेस्ट कौन सा किया जाता है, तो आप क्या बताएंगे, Mayer test, Benedict test, Shinoda test या मॉलिस टेस्ट। तो जनरल टेस्ट पूछ रहा है जो सिंपली हम लोग करते ही हैं कार्बोहाइड्रेट्स के लिए, तो आप लोग सीधी सी बात है आंसर कर दीजिएगा मॉलिस टेस्ट, ठीक है। Molisch test is a general test to identify the carbohydrates. Question number eight की तरफ चलेंगे।
मीनिंग ऑफ एनाटॉमी is, देखिए एनाटॉमी का मतलब क्या होता है, मीनिंग ऑफ एनाटॉमी, देखिए आप लोग देख सकते हैं कि लेवल क्वेश्चन का किस तरीके से बढ़ गया है। अब आप कोई भी फार्मासिस्ट का एग्जाम देंगे तो आपको इस तरीके के क्वेश्चन, इसके बहुत ही उम्दा क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। इस तरीके के क्वेश्चन अब बहुत ही कम आने लगे हैं चूँकि लेवल बढ़ गया है, ठीक है। मीनिंग ऑफ एनाटॉमी ये आप क्वेश्चन कर पाएंगे। सपोज that आपने अगर पढ़ा भी नहीं है तब भी आपने जो फार्मेसी जब कभी पढ़ी होगी तो आप इतना तो जानते हैं एनाटॉमी मतलब क्या होता है। तो आप बताएंगे study of plants, study of microbes, study of human body parts, none of these. तो क्या होता है मीनिंग ऑफ एनाटॉमी, एनाटॉमी का मतलब क्या होता है, तब आप बताएंगे कि study of human body parts and their relation between each other, है ना, उनका जो आपस में संबंध होता है वो भी हम लोग इसी में स्टडी करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलेंगे। Xerophthalmia is due to the deficiency of, xerophthalmia किसकी डिफिशियंसी से होता है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जीरोप्थैल्मिया एक डिजीज़ होती है और इसमें क्या होता है, जो आईज होती हैं आपकी, अब मैं आपको इतना हिंट दे रहा हूँ, जो आईज होती हैं वो ड्राई हो जाती हैं, यानी जो आईज में लिक्विड पाया जाता है जिससे आपकी आई, ये जो आँखें हैं वो नम होती हैं, ठीक है, तो वो जो लिक्विड है वो आपका कम हो जाता है और आंखें सूख जाती हैं, जिसकी वजह से इसको कह, कह दिया जाता है जीरोप्थैल्मिया। जीरोप्थैल्मिया, जीरो जो वर्ड है वो रिलेटेड होता है ड्राइनेस से, ठीक है। जैसे जीरोफाइटा, जीरोफाइटा मतलब मरुस्थल में उगने वाले पौधे, ऐसे पौधे जो मरुस्थल में उगते हों तो उनको क्या कहते हैं, जीरोफाइटा, है ना। तो जीरो का मतलब ड्राइनेस से रिलेटेड होगा। तो कौन सा विटामिन है, vitamin C, vitamin D, vitamin A या विटामिन बी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए जल्दी से आंसर। विटामिन ए आप जानते हैं, रेटिनॉल, रेटिनल या retinoic acid is very beneficial and useful for the eyes या विजन, ठीक है, विजन के लिए बहुत ही अच्छा विटामिन होता है। Drug used as sedative and anti epileptic, ऐसी ड्रग्स जो कि सेडेटिव एंड एंटी इपिलेप्टिक की तरह इस्तेमाल, सेडेटिव का मतलब सुला दे और एंटी इपिलेप्टिक का मतलब जो मिर्गी में भी काम करे, और मिर्गी में किस तरीके से काम करेगी, गाबा को इन्हांस करेगी, गाबा को फैसिलिटेट करेगी। तो कौन सी ड्रग है, वो आ जाएगी डाइजीपाम। डाइजीपाम आपकी जो है एक सेडेटिव भी होती है और एंटी एपिलेप्टिक भी होती है, ठीक है। फिर बढ़ेंगे हम लोग, the barium meal is, barium meal कौन सा है, बेरियम मील कौन सा है, बेरियम नाइट्रेट होता है, बेरियम क्लोराइड होता है, बेरियम सल्फेट होता है या बेरियम कार्बोनेट होता है, बताएंगे आप लोग। तो आंसर इसका मैं बता रहा हूँ आपको बेरियम सल्फेट। फिर बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। The citric acid is used in iron limit test. देखिए आयरन के लिमिट टेस्ट में सिट्रिक एसिड का भी इस्तेमाल होता है और as well as thioglycolic acid is the very important components for the limit test of iron. और ये क्वेश्चन आया है आपका रेलवे फार्मासिस्ट के एग्जाम में, जो कि 21 जुलाई 2019 को कंडक्ट हुआ था, ठीक है। तो आयरन के लिमिट टेस्ट में थायोग्लाइकोलिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, ये आया था, ठीक है। किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो थायोग्लाइकोलिक एसिड एक उसमें ऑप्शन था। ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है कि सिट्रिक एसिड का भी इस्तेमाल किया जाता है किसमें, आयरन के लिमिट टेस्ट में। तो सिट्रिक एसिड का काम क्या होता है आप बताएंगे, to prevent colour due to sulphate, to prevent colour due to copper, to prevent colour due to chloride या to prevent colour due to lead. मतलब कलर को प्रिवेंट करने के लिए सल्फेट की वजह से, कॉपर की वजह से, क्लोराइड की वजह से या लेड की वजह से। तो the right answer is to prevent the colour due to copper. Copper की वजह से जो कलर होता है उसको रोकने के लिए सिट्रिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है आयरन के लिमिट टेस्ट में। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलेंगे। Antidote used in the cyanide poisoning, very nice question, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका। Antidote used in cyanide poisoning, तो साइनाइड पॉइजनिंग में कौन सा एंटीडोट हम लोग इस्तेमाल करेंगे? Sodium thiosulphate, sodium benzoate, sodium potassium potassium tartrate का इस्तेमाल करेंगे, या सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल करेंगे, या sodium nitrate and sodium thiosulphate का इस्तेमाल करेंगे। वेरी नाइस क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा क्वेश्चन है। आपको आंसर बताना है, जल्दी से बताइए आप आंसर। अब मैं बताता हूँ आपको, इसमें sodium nitrate and sodium thiosulphate both of them, दोनों का इस्तेमाल करेंगे। यानी आपका सोडियम थायोसल्फेट तो होता ही है और साथ ही साथ आपका सोडियम नाइट्रेट भी होता है, ठीक है। तो यानी इसमें केवल केवल क्या दिया गया है, इसमें केवल आपको दिया गया है सोडियम थायोसल्फेट, यानी ये गलत है चूँकि ऑप्शन के हिसाब से हम लोग टिक करेंगे ना। अब जिस ऑप्शन में दोनों दिए हैं यानी वो सही होगा हमारा, ठीक है। तो इसमें एक दिया है, इसमें दोनों दिए हैं और दोनों के दोनों इस्तेमाल होते हैं, इस वजह से ये सही होगा हमारा। कौन सा सही होगा, ये वाला। फिर बढ़ेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। Which of the following is not formed by haemoglobin. Haemoglobin की वजह से क्या एक ऐसी चीज़ है जो नहीं बनता है बॉडी के अंदर इन चारों में से? Which of the following is not formed by haemoglobin, यानी हीमोग्लोबिन के ब्रेकडाउन के होने के बाद, टूटने के बाद इन चारों में से कौन सी चीज़ नहीं बनती है? देखिए फाइब्रिनोजन, बिलरुबिन, ये बिलरुबिन नहीं है बिलरुबिन है, यूरोबिलिनोजन या स्टर्कोबिलिन। तो आपको बताना है क्या नहीं बनता है। चलिए मैं बताता हूँ। Fibrinogen is not made after the breakdown of haemoglobin, haemoglobin के ब्रेकडाउन से फाइब्रिनोजन नहीं बनता है, ठीक है। फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पे। The drug warfarin is used in disease. Disease जो, सॉरी एक मिनट, डिजीज़ किस डिजीज़ में ड्रग वारफेरिन का इस्तेमाल होता है? Drug warfarin is used in the disease, in which disease? Thrombosis में, हाइपरटेंशन में, कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर में या एंजाइना पेक्टोरिस में। तो ड्रग वारफेरिन है क्या? वारफेरिन जो होता है ये किस तरीके की ड्रग होती है? ये होती है एंटी कोगुलेंट। क्या होती है? एंटी कोगुलेंट, जो रक्त का थक्का ना जमने दे, इसको क्या कहते हैं? एंटी कोगुलेंट। रक्त का थक्का जमाना नहीं है इसमें, बॉडी के अंदर या इनसाइड बॉडी या आउटसाइड बॉडी, यानी इन विट्रो या आउटसाइड ऑफ बॉडी, ठीक है। तो इसमें क्या है, वारफेरिन एक हमारी एंटी कोगुलेंट्स होती है, और थ्रोम्बोसिस का मतलब होता है कि रक्त का थक्का जम जाना। थ्रोम्बोसिस का मतलब होता है रक्त का थक्का जम जाना, और इसी को हमें जमने नहीं देना, तो हम लोग देंगे क्या? वारफेरिन। क्या देंगे? वारफेरिन। इसीलिए किसमें इस्तेमाल होगी? थ्रोम्बोसिस में। वारफेरिन का इस्तेमाल किसमें होगा? थ्रोम्बोसिस नामक की डिसीज़ में। इसमें रक्त का थक्का जमने लगता है बॉडी में, जो कि हमको नहीं जमने देना होता है, और उसके लिए देंगे वारफेरिन। वारफेरिन का वॉर, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे, एक तो हम लोगों को क्वेश्चन छिप जाता है, level of norepinephrine elevated in brain in. देखिए लेवल जो होता है नॉर इपिनेफ्रिन का, यानी नॉर एड्रेनलिन का, एलिवेटेड का मतलब बढ़ जाना ब्रेन में, किस डिजीज़ में बढ़ जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, वेरी नाइस क्वेश्चन। अर्थराइटिस में बढ़ेगा, ग्लूकोमा में बढ़ेगा, मिस्थेनिया ग्रेविस में बढ़ेगा, या सीजोफ्रेनिया में बढ़ेगा। देखिए अर्थराइटिस में क्या होता है आप लोग देख लीजिए। नॉर इपिनेफ्रिन क्या होता है? एक न्यूरोट्रांसमीटर होता है। न्यूरो का मतलब ब्रेन हो गया, यानी अब तुम आप लोग ये समझ लीजिए कि न्यूरो का मतलब ब्रेन, तो यानी ब्रेन से रिलेटेड ही कुछ ना कुछ करेगा बॉडी के अंदर, ठीक। तो अर्थराइटिस कहाँ होता है? अर्थराइटिस पैरों में होगा या जॉइंट्स में होगा। सीजोफ्रेनिया क्या होता है नहीं जानते हैं तो मैं बता दूंगा। मिस्थेनिया ग्रेविस ये मस्कुलर डिजीज़ होती है, जो मसल्स की डिजीज़ होती है। इसमें क्या होता है, जो मसल्स आपकी होती है ये ग्रेविटी, ग्रेविटी की तरफ जो है झुकने लगती है, ठीक है। बॉडी की मसल्स ट्विच करने लगती है ग्रेविटी के, ग्रेविटी की तरफ। और ग्लूकोमा क्या होता है? Increase intraocular pressure in the eye, यानी इंट्राऑकुलर का मतलब ऑकुलर का अपने आप में सेंस होता है आई से, आई का मतलब आंखों से। जब आंखों के अंदर इंट्राऑकुलर प्रेशर बढ़ जाता है तो उसे ही ग्लूकोमा कहते हैं। मिस्थेनिया ग्रेविस मस्कुलर डिजीज़ हो गई जो कि ग्रेविटी से रिलेटेड होती है, गुरुत्वाकर्षण से, ठीक है। सीजोफ्रेनिया जो आपकी होती है एक मेंटल डिसऑर्डर होता है। क्या होता है? Mental disorder. और यही मेंटल डिसऑर्डर हो जाता है जब नॉर इपिनेफ्रिन यानी नॉर एड्रेनलिन का लेवल ह्यूमन बॉडी में या ब्रेन में बढ़ जाता है, ठीक है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही उम्दा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 17 पे चलेंगे। Brine is the concentrated solution of, brine किस चीज़ का कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन होता है? आपके पास ऑप्शन भी है, सोडियम हाइड्रोक्साइड का होता है, सोडियम क्लोराइड का होता है, सोडियम सल्फाइड का होता है, या सोडियम बाइकार्बोनेट का होता है। तो brine is the concentrated solution of sodium chloride. बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। एक्सेसेस ऑफ कॉपर कॉजेज, देखिए अगर बॉडी के अंदर, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बॉडी के अंदर अगर कॉपर की मात्रा अधिक हो जाए तो कौन सी डिजीज़ हो जाती है? आप बताएंगे Wilson disease, night blindness, leukaemia या कॉसिंग डिजीज़।
तो देखिए विल्सन डिसीज़ के बारे में मैं आपसे बाद में डिस्कस करूँगा। ल्यूकीमिया का मतलब हो गया जाकर के increase the count of W B C. Night blindness का मतलब रतौंधी आप बोल सकते हैं, रात में दिखाई नहीं पड़ रहा है ना, ठीक है ना, रतौंधी ही होगी आपकी। विटामिन ए की कमी हो गई। ह्यूमन जो आइस होती है उसमें दो तरीके की सेल पाई जाती है, रॉड सेल और कॉन सेल। तो रॉड सेल्स जो होती हैं रोडोप्सिन पिगमेंट्स निकालती हैं, सिक्रीट आउट हो करती हैं और रात में देखने में काम आती हैं, यानी रॉड सेल्स की बॉडी में कमी हो गई। और विल्सन डिसीज़ का मतलब हो गया जाकर के excesses of copper deposition in the body. जब कॉपर का डिपोजिशन बॉडी के अंदर एक्सेसेस अमाउंट में होने लगता है तो होता क्या है जाकर के विल्सन डिसीज़ होती है। स्पेलिंग आप करेक्ट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 पे चलेंगे। Naphazoline is used in, very nice, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। जो प्रैक्टिस कर रहे हैं लगातार हमारे फार्मासिस्ट बंधु वो तो जान रहे होंगे कि नेफाजोलिन क्या होता है। नेफाजोलिन is used in, देखिए हाइपोटेंशन, अस्थमा, नेजल डिकॉन्जेशन या हे फीवर। तो नेफाजोलिन का इस्तेमाल किस में होता है, आपको बताना है। नेफाजोलिन का इस्तेमाल किस में होता है। The right answer is nasal decongestion. Nasal decongestion में आपका इस्तेमाल होता। लोग चलेंगे, देखिए नेजल डिकॉन्जेशन हो गया और लास्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Drug to kill viruses is, देखिए ऐसी ड्रग जिसका इस्तेमाल होता है वायरस को किल करने में, तो ऐसी कौन सी ड्रग होती है जो इस्तेमाल की जाएगी to kill the virus? Penicillin का इस्तेमाल, एजिथ्रोमाइसिन का इस्तेमाल, आइडॉक्सयूरिडिन का इस्तेमाल, या नन ऑफ the above. आप लोग ऑप्शन देखिए, खुद से सोचिए। देखिए पेनिसिलिन क्या होता है, फंगस से मिलने वाला एंटीबायोटिक है। फंगस का नेम है Penicillium notatum. The first antibiotics derived from the fungus is penicillin and searched by Alexander Fleming या फ्लेमिंग अलेक्जेंडर। ओके, एक ही है वो दोनों, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। और पेनिसिलिन का मतलब पहली एंटीबायोटिक जो कि डिराइव्ड की गई कहाँ से, फंगस से। ओके, दूसरा क्या है, एजिथ्रोमाइसिन, एजेटी, पता नहीं क्या एजेटी, एजिथ्रोमाइसिन मान लेते हैं हम लोग। नन ऑफ the above का मतलब इनमें से कोई नहीं। और चौ-, ये आपकी चौथी जो दी गई है, सॉरी सी नंबर है, आइडॉक्स यूरिडिन। तो आइडॉक्स यूरिडिन जो आपकी होती है ये आपकी एंटीवायरल दवा होती है। कौन सी होती है, एंटीवायरल, यानी जो वायरस को किल करेगी वो मेडिसिन होती है आपकी आइडॉक्स यूरिडिन। ठीक है, तो ये थे हमारे 20 क्वेश्चन आज के 20 क्वेश्चन। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। हम आपके लिए फार्मासिस्ट से रिलेटेड इसी तरीके के अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लाते रहेंगे। Thanks for watching the video, thank you so much.